Hello friends, math reasoning GK के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में पूरे एक्सप्लेनेशन के साथ हम डिस्कस करेंगे साइंस के top 30 most important questions जो पिछले एग्जाम में बार बार पूछे गए हैं। फ्रेंड्स, आपका एक लाइक एंड कमेंट हमारे अंदर फिर से एक नई वीडियो बनाने की एनर्जी देता है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड कमेंट करें। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो आइए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज की क्लास।
आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, मानव मस्तिष्क का इनमें से कौन सा भाग निगलने और उल्टी करने का नियमन केंद्र है? Option A cerebellum, option B cerebrum, option C medulla oblongata, option D pons. तो फ्रेंड, इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन सी, मानव मस्तिष्क का वो भाग मेडुला ऑब्लांगेटा है जो निगलने और उल्टी करने का नियमन केंद्र है। साथ ही दोस्तों, ये श्वास लेना, खाने को पचाना, छींकना इत्यादि कार्यों का भी नियमन केंद्र होता है। दोस्तों, मानव मस्तिष्क के तीन भाग होते हैं, सेरेबेलम, सेरेब्रम और तीसरा होता है ब्रेन स्टेम। तो जिसमें से सेरेबेलम क्या करता है दोस्तों, ये बॉडी की मूवमेंट को कंट्रोल करता है तथा चलना, खड़े होना, बैलेंस, आई मूवमेंट, रुकना कहाँ पर है, ये सब सेरेबेलम के द्वारा कंट्रोल होता है। इसी प्रकार सेरेब्रम क्या करता है दोस्तों, ये देखना, सुनना, स्पर्श करना या इमोशंस सीखना इत्यादि को कंट्रोल करता है सेरेब्रम। और जो दोस्तों ऑप्शन डी है पॉन्स, ये ब्रेन स्टेम का ही एक पार्ट है जो मेडुला ऑब्लांगेटा और थैलेमस को आपस में लिंक करता है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी मेडुला ऑब्लांगेटा। ठीक इसी प्रकार दोस्तों अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक हार्मोनल विकार है? ऑप्शन ए हीमोफीलिया, बी मधुमेह, option C rickets, option D दाद। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का हमारा आंसर होगा ऑप्शन बी मधुमेह, जो इंसुलिन हार्मोन की कमी की वजह से होता है, अर्थात ये एक हार्मोनल विकार है। हीमोफीलिया दोस्तों एक आनुवांशिकी रोग है। रिकेटस एक बोन डिसऑर्डर है दोस्तों, जो विटामिन डी की कमी की वजह से होता है। अमूमन ये 6 से 24 महीने के बच्चों में पाया जाता है। और दाद एक फंगल इन्फेक्शन है। अर्थात दोस्तों हमारा क्वेश्चन नंबर टू का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी मधुमेह। ठीक इसी प्रकार अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों।
ये क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी गैसों के विसरण की दर उच्चतम होती है? Option A O two, option B C O two, option C N S three, option D N two. तो देखिए दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर होगा option C N S three ammonia. इसका कारण यह है दोस्तों कि गैसों के विसरण की दर उनके अणुभार के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है। इसका मतलब ये होता है कि अणुभार बढ़ेगा तो विसरण दर घटेगी और अणुभार घटेगा तो विसरण की दर बढ़ेगी। तो यहाँ देखिए दोस्तों, ए बी सी डी चारों ऑप्शन के अंदर अमोनिया गैस का अणुभार बाकी सबसे कम है, इस वजह से दोस्तों ऑप्शन सी हमारा राइट होगा। इन चारों ऑप्शन में से अमोनिया गैस के विसरण की दर सबसे ज़्यादा होगी क्योंकि इसका अणुभार सबसे कम है। इसी प्रकार दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन कह रहा है चमगादड़ों में पाया जाता है। ऑप्शन ए पराश्रव्य ध्वनि तंत्र, ऑप्शन बी अवरक्त संसूचक तंत्र, ऑप्शन सी रेडियो तरंग संसूचक तंत्र, ऑप्शन डी प्रकाशीय संचार तंत्र। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का आंसर होगा हमारा ऑप्शन ए पराश्रव्य ध्वनि तंत्र। फ्रेंड्स चमगादड़ों में, कुत्तों में, बिल्ली में इत्यादि में पराश्रव्य ध्वनि तंत्र होते हैं। क्या होता है दोस्तों, बीस हज़ार हर्ट्ज से ऊपर की जो तरंगे होती है उनको हम पराश्रव्य तरंगे कहते हैं, अर्थात अल्ट्रासोनिक वेव कहते हैं, जिनको मनुष्य के कान सुन नहीं सकते हैं। तथा 20 से 20,000 हर्ट्ज की जो तरंगे होती है उनको श्रव्य तरंगे कहते हैं, जिनको मनुष्य के कान इजीली सुन सकते हैं। और जो 20 हर्ट्ज से नीचे की जो तरंगे होती है दोस्तों उनको अश्रव्य तरंगे बोलते हैं, जिनको कोई भी नहीं सुन सकता है। अर्थात हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, चमगादड़ों में पराश्रव्य ध्वनि तंत्र पाया जाता है, यानी हमारा ऑप्शन ए सही है। इसी प्रकार दोस्तों अगला क्वेश्चन लेते हैं। ये क्वेश्चन कह रहा है जब एक परिपथ में कई प्रतिरोध श्रृंखला में जुड़े होते हैं तो करंट का मान बढ़ता है, कम होता है, आधा हो जाता है, एक ही रहता है। तो फ्रेंड इस क्वेश्चन का आंसर होगा हमारा ऑप्शन डी एक ही रहता है। कैसे दोस्तों कि जब सीरीज क्रम में जोड़ा जाता है प्रतिरोध को तो वो कुछ इस तरीके से जोड़े जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों करंट जब इधर से प्रवाह होगी वो इधर से भी सेम वही करंट, जैसे इधर से I current जा रही है तो इधर से भी आई निकलेगी और बीच में कोई भी दूसरा रास्ता नज़र नहीं आ रहा है सीरीज क्रम में, अर्थात पूरे प्रतिरोधों में से एक ही करंट प्रवाह होगी, यानी करंट का मान एक ही रहता है, अलग-अलग नहीं रहता है। लेकिन समांतर क्रम में क्या होता है फ्रेंड, वो कुछ इस तरीके से प्रतिरोध जुड़े होते हैं। तो इस केस में क्या होगा, यदि इधर से I current प्रवाह हो रही है तो इस, इसमें अलग जाएगी, इसमें अलग जाएगी, इसमें अलग जाएगी, यानी आई में से डिवाइड हो जाएगी प्रतिरोधों में। तो समांतर क्रम के केस में करंट का मान एक जैसा नहीं रहता है और सीरीज क्रम में करंट का मान एक ही रहता है। तो हमारा ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। ठीक इसी प्रकार दोस्तों अगला क्वेश्चन लेते हैं।
ये क्वेश्चन कह रहा है वायु में ध्वनि का वेग क्या करता है? ऑप्शन ए तापमान के बढ़ने से घटता है, ऑप्शन बी तापमान के घटने से बढ़ता है, ऑप्शन सी तापमान पर आश्रित नहीं रहता है, ऑप्शन डी तापमान के घटने से घटता है। तो देखिए फ्रेंड, ध्वनि का वेग तापमान के ऊपर डायरेक्ट निर्भर करता है। जैसे जैसे तापमान बढ़ेगा दोस्तों तो ध्वनि का वेग भी बढ़ेगा और तापमान घटने पर ध्वनि का वेग भी घटेगा। तो देखिए यहाँ पे हमारा ऑप्शन डी कह रहा है तापमान के घटने से घटता है, अर्थात हमारा ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। फ्रेंड्स, मैंने पिछले वीडियो में ध्वनि का वेग के बारे में पूरा डिटेल में एक्सप्लेन किया है, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। वहाँ पे आपको ध्वनि की स्पीड किन किन कारकों पर निर्भर करती है, कैसे कैसे चेंज होती है, वो पूरा डिटेल में समझाया हुआ है। तो उस वीडियो को आप ज़रूर देखें दोस्तों, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। इसी प्रकार दोस्तों अगला क्वेश्चन लेते हैं। ये क्वेश्चन कह रहा है सर्च लाइट का परावर्तक कौन होता है? ऑप्शन ए उत्तल दर्पण, ऑप्शन बी अवतल दर्पण, ऑप्शन सी बेलनाकार दर्पण, ऑप्शन डी समतल दर्पण। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का आंसर हमारा ऑप्शन बी हो जाएगा, सर्च लाइट का परावर्तक अवतल दर्पण होता है, क्योंकि दोस्तों ये अनंत से आने वाली किरणों को एक ही बिंदु पर केंद्रित कर देती है। कुछ इस प्रकार का पैटर्न बनता है, जैसे ये अनंत से आई और इनको दर्पण से टकराने के बाद ये इन सबको एक ही बिंदु पर केंद्रित कर देता है। तो मान लीजिए जो हमारा बैटरी है, जो सर्च लाइट है, उसका बल्ब यहाँ पर है, तो यहाँ से जाने वाली ये किरणें जब इस परावर्तक यानी अवतल दर्पण से टकराएगी तो टकराने के बाद ये सब क्या हो जाएगी, ऐसे पैरेलल जाएगी, ऐसे यानी एक सीधी रेखा में गमन करेगी, जो हमारे सर्च लाइट के लिए बहुत ज़रूरी है। ठीक इसी प्रकार दोस्तों अवतल दर्पण का प्रयोग हम जो आँख नाक कान के डॉक्टर होते हैं उनके द्वारा यूज होता है। जो गाड़ियों के हेडलाइट होते हैं उसमें अवतल दर्पण का प्रयोग होता है। जो सेविंग बनाने वाले दर्पण होते हैं वहाँ पे इसका प्रयोग होता है। और जो दूसरा प्रकार का दर्पण होता है अवतल उत्तल दर्पण, तो उसका प्रयोग होता है जो साइड मिरर होते हैं मोटरसाइकिलों के, ट्रकों के, वहाँ पर उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा हो गया दोस्तों ऑप्शन बी अवतल दर्पण। इसी प्रकार अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड। ये क्वेश्चन कह रहा है पानी को ब्लीचिंग पाउडर में मिलाने पर कौन सी गैस निकलती है? Option A carbon dioxide, option B hydrogen, option C oxygen, option D chlorine. तो फ्रेंड इसका आंसर होगा हमारा ऑप्शन डी, पानी में ब्लीचिंग पाउडर डालने पर क्लोरीन गैस निकलती है। फ्रेंड क्लोरीन सर्वाधिक इस्तेमाल किया जाने वाला एक विरंजक अभिकर्मक अर्थात ब्लीचिंग एजेंट है और इसका यूज हम फोसजिन जैसी विषैली गैस बनाने में, क्लोरोफॉर्म बनाने में, साथ ही जो शुगर मिल में चीनी होती है उसको सफ़ेद करने में भी क्लोरीन का इस्तेमाल किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा दोस्तों हमारा क्लोरीन। ठीक इसी प्रकार अगला क्वेश्चन लेते हैं।
ये क्वेश्चन कह रहा है सौर प्रणाली का आविष्कार किसने किया था? Option A Newton, option B Copernicus, option C Galileo, option D John Hadley. तो फ्रेंड, न्यूटन ने गुरुत्वाकर्षण की खोज की थी, गैलीलियो ने घड़ी का पेंडुलम बनाया था और कोपरनिकस ने सौर प्रणाली का आविष्कार किया था। अर्थात हमारा ऑप्शन बी राइट है, सौर प्रणाली का आविष्कार कोपरनिकस ने किया था। ठीक इसी प्रकार अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन कह रहा है इनमें से कौन सा एक कोलाइड नहीं है? Option A chlorophyll, option B धुआं, option C ruby glass, option D दूध। तो देखिए दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन ए क्लोरोफिल। क्लोरोफिल एक कोलाइड नहीं है, ये हरी पत्तियों में पाया जाने वाला पर्णहरित है जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में भाग लेता है। तो देखिए दोस्तों, जो धुआं है, धुआं द्रव, ठोस और गैस का एक कोलाइड विलयन है। रूबी ग्लास है वो ठोस प्लस ठोस का कोलाइड विलयन है और दूध है वो द्रव प्लस द्रव का कोलाइड विलयन है। कोलाइड विलयन क्या होता है दोस्तों, इसमें एक पदार्थ जिसकी पार्टिकल का जो डायामीटर है वो बहुत ही कम होता है, यानी एक से एक हज़ार नैनोमीटर के बीच का होता है, उसको किसी दूसरे पदार्थ के अंदर डिस्पर्स कर दिया जाता है तो उसके पार्टिकल क्या है कि उस पदार्थ में तैरते रहते हैं, नीचे सेटल नहीं होते हैं। तो इस प्रकार का जो सॉल्यूशन होता है उसको कोलाइड सॉल्यूशन बोला जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा ऑप्शन ए हो जाएगा, क्लोरोफिल। ठीक इसी प्रकार अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन कह रहा है जंग रोधी इस्पात यानी स्टेनलेस स्टील के निर्माण में किसका प्रयोग होता है? ऑप्शन ए ताम्र और निकल, ऑप्शन बी ताम्र और क्रोमियम, ऑप्शन सी क्रोमियम और निकल, ऑप्शन डी मैग्नीज और ताम्र। तो फ्रेंड, इस क्वेश्चन का आंसर होगा हमारा ऑप्शन सी, जंग रोधी इस्पात के निर्माण में क्रोमियम और निकल का प्रयोग किया जाता है। कई एग्जाम में और भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे पीतल के बारे में पूछा जाता है, पीतल कॉपर और जिंक का बना होता है, कांसा कॉपर और टीन का बना होता है, टांका या सोल्डर धातु टीन और शीशे की बनी होती है। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड, इनको भी आपको अच्छे से याद रखना है। ठीक इसी प्रकार अगला क्वेश्चन लेते हैं। ये क्वेश्चन कह रहा है प्राकृतिक गैस का मुख्य घटक है। Option A methane, option B ethane, option C butane, option D propane. तो देखिए दोस्तों, प्राकृतिक गैस के अंदर 95% हाइड्रोकार्बन पाया जाता है, जिसमें से 80% मीथेन होता है। अर्थात हमारा ऑप्शन ए सही हो जाएगा। प्राकृतिक गैस का प्रमुख घटक क्या है? मीथेन। और दोस्तों जो ब्यूटेन और प्रोपेन होता है ये एलपीजी यानी लिक्विड पेट्रोलियम गैस का प्रमुख घटक होते हैं। और एलपीजी के अंदर दोस्तों सल्फर का एक यौगिक मिलाया जाता है जिसका नाम है मिथाइल मरकैप्टन, ताकि सिलेंडर से जब एलपीजी का रिसाव हो तो उसकी गंध से हम उसको पहचान ले कि हमारे सिलेंडर से एलपीजी का रिसाव हो रहा है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा प्राकृतिक गैस का मुख्य घटक मीथेन और एलपीजी का मुख्य घटक ब्यूटेन और प्रोपेन होता है। ठीक इसी प्रकार अगला क्वेश्चन देखते हैं।
ये क्वेश्चन कह रहा है मनुष्य के शरीर में लोहे की कमी का क्या परिणाम हो सकता है? ऑप्शन ए अरक्तता, ऑप्शन बी रतौंधी, option C scurvy, option D rickets. तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का आंसर होगा हमारा ऑप्शन ए, मनुष्य के शरीर में लोहे की कमी की वजह से अरक्तता यानी एनीमिया रोग होता है। और दोस्तों ये ज़्यादातर महिलाओं के अंदर पाया जाता है। लोहे की कमी की वजह से क्या होता है कि ब्लड के अंदर O2 की कमी आ जाती है दोस्तों, तो इसी को एनीमिया रोग कहते हैं। तो देखिए दोस्तों ब्लड से रिलेटेड तीन टर्म्स हैं, एनीमिया, ल्यूकेमिया और तीसरा है पॉलीसाइथीमिया। तो एनीमिया के अंदर क्या होता है फ्रेंड कि ब्लड के अंदर आरबीसी यानी लाल रुधिर कणिकाओं की संख्या सामान्य से कम हो जाती है, इसको हम एनीमिया कहते हैं। और ल्यूकेमिया के अंदर क्या होता है कि ब्लड के अंदर डब्ल्यूबीसी यानी श्वेत रुधिर कणिकाओं की संख्या में वृद्धि हो जाती है और इसको हम ल्यूकेमिया कहते हैं। और तीसरी टर्म है पॉलीसाइथीमिया, जिसके अंदर आरबीसी की असामान्य रूप से वृद्धि हो जाती है और इसको हम पॉलीसाइथीमिया कहते हैं। तो फ्रेंड इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या है? ऑप्शन ए अरक्तता यानी एनीमिया। ठीक इसी प्रकार अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन कह रहा है मानव में तापमान का नियंत्रण कौन सी ग्रंथि करती है? ऑप्शन ए अधिवृक्क ग्रंथि, ऑप्शन बी हाइपोथैलेमस ग्रंथि, ऑप्शन सी पीयूष ग्रंथि, ऑप्शन डी अवटु ग्रंथि। तो फ्रेंड इस क्वेश्चन का आंसर होगा हमारा ऑप्शन बी, मानव में तापमान का नियंत्रण हाइपोथैलेमस ग्रंथि करती है। ये ग्रंथि दोस्तों पीयूष ग्रंथि और ब्रेन स्टेम के ऊपर पाई जाती है, जो मानव के तापमान और भूख यानी हंगर को कंट्रोल करती है। ठीक इसी प्रकार दोस्तों अगला क्वेश्चन लेते हैं। ये क्वेश्चन कह रहा है शुष्क सेल का एनोड किसका बना होता है? Option A graphite, option B cadmium, option C जस्ता, ऑप्शन डी सीसा। तो फ्रेंड्स शुष्क सेल का एनोड यहाँ ऑप्शन ए राइट होगा। शुष्क सेल का एनोड ग्रेफाइट जो कि एक कार्बन का अपर रूप है उसका बना होता है। ठीक इसी प्रकार अगला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन कह रहा है वल्कनीकरण प्रक्रिया के दौरान निम्नलिखित में से किस पदार्थ को मिलाने से रबर को कठोर बनाया जा सकता है? Option A nitrogen, option B silicon, option C sulphur, option D alcohol. तो देखिए दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी, वल्कनीकरण की प्रक्रिया के दौरान सल्फर मिलाने से रबर में कठोरता आ जाती है। तो वल्कनीकरण की प्रक्रिया में सल्फर का प्रयोग होता है दोस्तों। ठीक इसी प्रकार अगला क्वेश्चन देखते हैं।
ये क्वेश्चन कह रहा है एक सामान्य व्यक्ति में प्रति मिनट के हिसाब से हृदय स्पंदन का दर कितना औसत होना चाहिए? Option A 82, option B 92, C 72 and D 98। तो फ्रेंड, किसी सामान्य व्यक्ति में प्रति मिनट के हिसाब से हृदय की धड़कन कितनी बार धड़कती है? बहत्तर बार, यानी हमारा ऑप्शन सी सही हो जाएगा। फ्रेंड्स, यदि यहाँ पे अधिक उम्र की बात करता है तो अधिक उम्र वालों का हृदय की धड़कन प्रति मिनट 60 से बासठ बार होती है दोस्तों। और सबसे ज़्यादा छोटे बच्चे होते हैं उनमें हृदय की धड़कन सबसे ज़्यादा होती है। इसी प्रकार जब भ्रूण अवस्था में बच्चा पेट में होता है उस टाइम इसकी हृदय की धड़कन 150 के करीब होती है प्रति मिनट। तो ये डेटा भी आपको याद रखना है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी बहत्तर बार। सामान्य व्यक्ति का हृदय कितनी बार धड़कता है प्रति मिनट? बहत्तर बार। ठीक इसी प्रकार अगला क्वेश्चन लेते हैं फ्रेंड। ये क्वेश्चन कह रहा है ऑप्टिकल फाइबर इसके सिद्धांत पर काम करता है। ऑप्शन ए प्रकीर्णन, ऑप्शन बी अपवर्तन, ऑप्शन सी पूर्ण आंतरिक परावर्तन, ऑप्शन डी विसरण। तो फ्रेंड, इस क्वेश्चन का आंसर होगा हमारा ऑप्शन सी ऑप्टिकल फाइबर पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर काम करता है। ऑप्शन ए कह रहा है प्रकीर्णन। दोस्तों प्रकीर्णन क्या होता है? वातावरण में उपस्थित धूल कणों या अन्य पार्टिकल से प्रकाश टकरा के पूरे वातावरण में बिखर जाता है। इस प्रकाश के बिखरने की घटना को हम प्रकीर्णन कहते हैं और प्रकीर्णन के कारण ही हमें आकाश का रंग नीला दिखाई देता है। और अपवर्तन क्या होता है दोस्तों? जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो अपने रास्ते से विचलित हो जाती है और इस घटना को हम क्या कहते हैं? अपवर्तन। और विसरण की घटना दोस्तों गैसों में पाया जाता है और ये गैसों के फैलने का संकेत होता है, इसको हम विसरण कहते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा ऑप्शन सी हो जाएगा, ऑप्टिकल फाइबर पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर काम करता है। ठीक इसी प्रकार अगला क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों। ये क्वेश्चन कह रहा है हाइड्रोजन बम का आविष्कार किसने किया? Option A J Robert Oppenheimer, option B Albert Einstein, option C Samuel Cohen, option D Edward Teller. तो फ्रेंड, इस क्वेश्चन का आंसर होगा हमारा ऑप्शन डी हाइड्रोजन बम का आविष्कार एडवर्ड टेलर ने किया था। इसी प्रकार अगला क्वेश्चन लेते हैं। यह क्वेश्चन कह रहा है मधुमेह के रोगियों को मधुर कारक यानी स्वीटनर के रूप में दिए जाने वाले एक उत्पादन का नाम एस्पार्टम है, यह किस वर्ग से संबंधित है? Option A carbohydrates, option B peptides, option C polyhydric alcohol, option D alloys. तो देखिए दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर होगा हमारा ऑप्शन डी, मधुमेह के रोगियों को स्वीटनर के रूप में एस्पार्टम का प्रयोग करते हैं जो एलोलाइट्स वर्ग से जुड़ा हुआ है। तो देखिए दोस्तों, होता क्या है कि अग्नाशय की बीटा कोशिका द्वारा इंसुलिन हार्मोन स्रावित होता है जो ग्लूकोज से ग्लाइकोजन बनने की क्रिया को कंट्रोल करता है। तो क्या है कि इंसुलिन हार्मोन की जब कमी हो जाती है दोस्तों, तो उस वजह से क्या है, खून में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाती है और इसे ही हम मधुमेह रोग कहते हैं, यानी डायबिटीज़ कहते हैं। तो देखिए दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी एलेलाइट्स। ठीक इसी प्रकार अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन कह रहा है खाद्य पदार्थों में दुर्गंध आने का मुख्य कारण वसा और तेलों का है। Option A hydrolysis, option B ऑक्सीकरण, ऑप्शन सी शोधन, ऑप्शन डी अवकरण। तो देखिए दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर होगा हमारा ऑप्शन बी, खाद्य पदार्थों में दुर्गंध आने का मुख्य कारण वसा और तेलों का ऑक्सीकरण है। देखिए दोस्तों, खाद्य पदार्थों के संरक्षण के लिए बेंजोइक एसिड का प्रयोग किया जाता है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है, तो आपको दोनों चीज़ें याद रखनी है। दुर्गंध का कारण होता है वसा और तेलों का ऑक्सीकरण और उनको संरक्षित रखने के लिए बेंजोइक एसिड का प्रयोग किया जाता है। ठीक इसी प्रकार अगला क्वेश्चन लेते हैं फ्रेंड। यह क्वेश्चन कह रहा है शहरों के वातावरण में उपस्थित कैंसर जन हाइड्रोकार्बन बेंजोपायरिन का प्रमुख स्रोत है। ऑप्शन ए निर्माण गतिविधियां, ऑप्शन बी सड़क यातायात, ऑप्शन सी पटाखे फोड़ना, ऑप्शन डी घरेलू आग जलाना। तो फ्रेंड, बेंजोपायरिन का प्रमुख स्रोत घरेलू आग जलाना है, इसका ऑप्शन डी राइट है, यानी इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा घरेलू आग जलाना। देखिए दोस्तों, बेंजोपायरिन का प्रमुख स्रोत होते हैं रेजिडेंशियल फायर, सिगरेट का धुआं और कुछ कुछ मात्रा में ऑटोमोबाइल्स, विशेष रूप से डीजल इंजन होते हैं। ये क्वेश्चन कह रहा है हेलोजनों में सबसे अधिक अभिक्रियाशील है। Option A fluorine, option B chlorine, option C bromine, option D iodine. तो फ्रेंड, इस क्वेश्चन का आंसर होगा हमारा ऑप्शन ए फ्लोरीन। हेलोजनों में सबसे अधिक अभिक्रियाशील फ्लोरीन है। दोस्तों ये क्वेश्चन बार बार रिपीट होता है, कई एग्जाम में, रेलवे में, ssc में, स्टेट गवर्नमेंट के एग्जामों में ये क्वेश्चन बार बार रिपीट होता है, तो इसको आप अच्छे से याद कर लीजिए। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन ए फ्लोरीन। ठीक इसी प्रकार अगला क्वेश्चन देते हैं। यह क्वेश्चन कह रहा है गाजर निम्नलिखित में से किस विटामिन का संपन्न स्रोत है? Option A vitamin A, option B vitamin C, option C vitamin D, option D vitamin E. तो फ्रेंड इस क्वेश्चन का आंसर होगा हमारा ऑप्शन ए गाजर विटामिन ए का संपन्न स्रोत है। दोस्तों विटामिन ए को रेटिनॉल भी कहा जाता है, जिसकी कमी से रतौंधी नामक रोग होता है। विटामिन ए के और भी स्रोत हैं गाजर, दूध, अंडा, हरी सब्जी, मछली का तेल आदि इसके संपन्न स्रोत होते हैं दोस्तों। ठीक इसी प्रकार अगला क्वेश्चन लेते हैं।
ये क्वेश्चन कह रहा है वायु प्रदूषण के मामले में वनस्पति का सबसे अधिक प्रभावित होने वाला हिस्सा होता है। ऑप्शन ए वनस्पति के तने, ऑप्शन बी वनस्पति की जड़ें, ऑप्शन सी वनस्पति की पत्तियां, ऑप्शन डी वनस्पति के फल। तो फ्रेंड इस क्वेश्चन का आंसर होगा हमारा ऑप्शन सी वनस्पति की पत्तियां। वायु प्रदूषण से वनस्पति की पत्तियों का रंग पीला पड़ जाता है फ्रेंड, और ये पीले रंग की दिखने लगती है। तो हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी वनस्पति की पत्तियां। ठीक इसी प्रकार अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन कह रहा है लाल रक्तकण इनमें से किस में उत्पादित किए जाते हैं? ऑप्शन ए तिल्ली, बी गुर्दा, सी यकृत, डी बोन मेरो। तो फ्रेंड इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन डी बोन मेरो, जिसको हम अस्थि मज्जा भी कहते हैं। लाल रक्तकण हड्डियों के रेड बोन मेरो में उत्पादित किए जाते हैं। ठीक इसी प्रकार अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन कह रहा है यदि आप एक दर्पण में देखते हैं और पाते हैं कि छवि आपसे छोटा है तो दर्पण का प्रकार है। ऑप्शन ए समतल उत्तल दर्पण, ऑप्शन बी अवतल दर्पण, ऑप्शन सी समतल दर्पण, ऑप्शन डी उत्तल दर्पण। तो फ्रेंड इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन डी उत्तल दर्पण। उत्तल दर्पण के अंदर दोस्तों हमेशा छोटा प्रतिबिंब बनेगा और आभासी प्रतिबिंब बनता है। तो ये वाला क्वेश्चन दोस्तों कई एग्जाम में बार बार अलग अलग भाषा में रिपीट करके पूछा जाता है, जिसका आंसर हमेशा उत्तल दर्पण ही होता है। तो उत्तल दर्पण हमेशा छोटा प्रतिबिंब ही बनाता है दोस्तों। ठीक इसी प्रकार अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन कह रहा है प्रकाश के वर्णों में से किसका दीर्घतम तरंग दैर्ध्य होता है? ऑप्शन ए बैंगनी, ऑप्शन बी पीला, ऑप्शन सी लाल, ऑप्शन डी हरा। तो फ्रेंड इस क्वेश्चन का आंसर होगा हमारा ऑप्शन सी लाल रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे ज़्यादा होता है। फ्रेंड इसकी एक ट्रिक याद रखिए, जब सफ़ेद प्रकाश किसी प्रिज्म से गुजरता है तो सात कलर में डिवाइड हो जाता है। वो किस तरह से याद रखना है? बे जा नी ह पी ना ला, बेजानी हप्पी नाला। बे फॉर बैंगनी, जामुनी, नीला, हरा, पीला, नारंगी और लाल रंग। तो फ्रेंड क्या है, ये जब प्रकाश प्रिज्म से गुजरता है तो ये जो सात रंगों का सीक्वेंस है वो नीचे से ऊपर की तरफ है। सबसे नीचे या बैंगनी होगा, फिर जामुनी, फिर नीला, फिर हरा, ऐसे ऊपर की तरफ जाएगा। तो फ्रेंड ये बेजानी हप्पी नाला आपको याद रखना है। इसके अंदर क्या है कि जैसे जैसे हम इस तरफ बढ़ेंगे तो तरंग दैर्ध्य यानी लेमड़ा का मान इंक्रीज होगा, तो सबसे ज़्यादा किसका हो जाएगा? लाल रंग का। और जैसे जैसे हम इधर से इधर की तरफ बढ़ेंगे, लाल से बैंगनी की तरफ, तो अपवर्तनांक यानी म्यू का मान बढ़ता जाएगा, यानी सबसे ज़्यादा अपवर्तनांक किसका हो जाएगा? बैंगनी। अपवर्तनांक का मतलब है कि सबसे ज़्यादा अपने मार्ग से विचलित कौन होती है। तो देखिए जब प्रिज्म से ऐसे जाती है और टकराने के बाद सबसे पहले नीचे की तरफ बैंगनी आता है, यानी बैंगनी कलर का अपवर्तनांक सबसे ज़्यादा है। तो ये चीज़ याद रखनी है। बेजानी हप्पी नाला, बैंगनी से लाल की तरफ बढ़ते हैं तो लेमड़ा बढ़ेगा, तरंग दैर्ध्य बढ़ेगा, और लाल से बैंगनी की तरफ बढ़ेंगे तो अपवर्तनांक का मान बढ़ेगा, और सबसे ज़्यादा अपवर्तनांक बैंगनी का होता है, सबसे कम लाल रंग का होता है। ठीक इसी प्रकार अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड। ये क्वेश्चन कह रहा है स्ट्रॉन्शियम लवण के द्वारा बुनसन ज्वाला को कौन सा रंग प्रदान किया जाता है? ऑप्शन ए नीलाभ हरा, बी सेब का हरा रंग, सी ईंट का लाल रंग, डी किरमिची लाल रंग। तो फ्रेंड इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन डी स्ट्रॉन्शियम लवण के द्वारा बुनसन ज्वाला को किरमिची लाल रंग प्रदान किया जाता है। ठीक इसी प्रकार अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन कह रहा है अम्ल वर्षा के कारण क्या है? ऑप्शन ए सल्फर डाइऑक्साइड का उत्सर्जन, ऑप्शन बी धूल के कणों में वृद्धि, option C carbon monoxide, option D निचले वायुमंडल में अधिक ओजोन। तो फ्रेंड इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन ए सल्फर डाइऑक्साइड का उत्सर्जन। अम्ल वर्षा वातावरण में उपस्थित सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड के कारण होती है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए सल्फर डाइऑक्साइड का उत्सर्जन। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। यदि वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। साथ ही यदि आप इस चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नई नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों।